हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप आर्य आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं अपनी गाय के साथ खड़ा हूं और आप देख पा रहे हैं कि ये जो मेरी गाय है ये देशी नस्ल की गाय नहीं है। दोस्तों, आज की वीडियो का विषय भी यही है कि यदि आपके पास देशी नस्ल की गाय आपको कहीं से नहीं प्राप्त होती है, आपको यदि इस प्रकार की जो HF है या कोई आयर शायर की गाय है या कोई और जो जर्सी जैसी गाय यदि आपको मिले तो आप किस प्रकार से उसको देशी संवर्धन कर सकते हैं, अर्थात उसकी जो अगली जो पीढ़ियां हैं उससे आप देशी बच्चे पैदा कैसे करवा सकते हैं। दोस्तों, गाय पालन जो था, इससे पहले, इस गाय को लेने से पहले मैं भैंस रखता था, लेकिन स्वामी दयानंद सरस्वती की एक पुस्तक मैंने पढ़ी, गौ करुणा निधि। इतनी सुंदर और सटीक विश्लेषण वाली पुस्तक मैंने गाय के बारे में आज तक कोई नहीं पढ़ी थी। वो पुस्तक पढ़ने के बाद में मुझे अत्यंत प्रेरणा हुई कि मैं एक गाय का पालन करूं। तो दोस्तों, कम से कम तीन से चार वर्ष तक मैं देशी गाय ढूंढता रहा, लेकिन कहीं भी मुझे अच्छे नस्ल की या अच्छे दूध वाली देशी गाय प्राप्त नहीं हुई। उसके बाद मैंने ये सोचा कि क्यों ना ये बाहर की यदि नस्ल भी मिलती है, सीधी गाय होनी चाहिए, तो उसको मैं अपनी देशी गाय के संवर्धन में लेकर चला जाऊंगा। अर्थात इससे जो अगली ब्रीड्स जो आएंगी, अ-, अगली जो नस्लें आएंगी, उसको मैं देशी संवर्धन कर लूँगा। और ये सोच करके मैंने इस गाय को जो है वो पसंद किया, क्योंकि ये गाय बिल्कुल अत्यंत सरल स्वभाव की और सीधी है। आप देख पा रहे होंगे मैं इसके पास खड़ा हूँ और इसके पास चाहे कितना छोटा बच्चा भी क्यों ना खड़ा हो, ये किसी को ना तो सर से मारती है और ना ही लात से मारती है। तो दोस्तों, इसलिए मैंने इसको चयन करके और इसकी जो अगली नस्लें हैं उनसे देशी संवर्धन की ये विचारधारा अपना रखी है। तो दोस्तों, मैं पहले चाहूँगा कि आप इसको ध्यान से देखें कि ये गाय जो है चारों तरफ से घूमकर कि किस प्रकार से इसकी शक्ल सूरत है, इसका शरीर कैसा है। आप देख पा रहे होंगे कि इसके ऊपर यहाँ पर हम्प नहीं है। ये जो ये हिस्सा है, हम्प के नाम पर थोड़ा सा इसका ये हिस्सा उठा हुआ है और इसको जो गल कंबल है वो भी काफ़ी अच्छा आया हुआ है। लेकिन दोस्तों, ये प्योर HF भी नहीं है। आप देखिए इसकी जो रीढ़ है, रीढ़ कुछ झुकी हुई है यहाँ से। और इसके मैं नीचे दिखाना चाहूँगा कि इसके नीचे जो है सुंडी नाम मात्र की है, बिल्कुल छोटी सी है। ये बड़ी शरीफ गाय है और इसके जो है कान भी बिल्कुल छोटे हैं, ज़्यादा बड़े कान इसके नहीं हैं। तो दोस्तों, ये जो गाय है, ये इसकी जो माँ थी इसकी जो माँ थी वो प्योर HF थी, लेकिन उसको क्रॉस करवाया गया साहिवाल बुल से और उसके बाद ये रिज़ल्ट आपके सामने है। अर्थात इसमें आपको जो थोड़ा बहुत दिखाई दे रहा रंग तो इसकी माँ का इसका बिल्कुल ऐसा कैसा आ गया, लेकिन इसके जो और दूसरे गुण हैं, जैसे गल कंबल है या थोड़ा बहुत ये जो जिसको टाँट हमारे यहाँ पर हरियाणा और दिल्ली के आसपास बोलते हैं, ये हम्प, ये थोड़ा बहुत है और थोड़ा कमर में इसकी जो है झील है, नीचा है और पीछे से उठी हुई है और थोड़ा इसके जो ये पुठे हैं ये कुछ डाउन है, ये थोड़ा जो है वो इसके बाप की वजह से इसका आया है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसकी बछिया को। ये ये इसकी बछिया है, इसका नाम देविका हमने रखा हुआ है और आप देख पा रहे होंगे कि इसको अच्छी खासी टाँट है, टाँट इसकी अच्छी है और इसकी कमर बिल्कुल नीचे है और इसके जो पूठे हैं वो भी नीचे हैं और आप इसकी पूंछ भी देख पा रहे होंगे कि इसकी अच्छी खासी पूंछ है। तो दोस्तों ये जो रिज़ल्ट है, ये मैंने इसकी माँ को जो गिर का जो टीका लगाया, अर्थात ये इसका जो बाप है वो गुजरात का गोविंद सांड है और इसकी आप इसका गल कंबल देख सकते हैं, इसकी गल की झालर, इसकी सुंडी भी आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़ी इसकी सुंडी है, ये देखिए, और बिल्कुल ठंडी ये बछिया है। ये अभी जो है सात महीने की हुई है और ये पीछे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि बिल्कुल ये इसके थन जो हैं वो भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल सीधी है ये। और मैं दोस्तों ये मानता हूँ कि सौ प्रतिशत तो हम बिल्कुल भी नहीं कह सकते क्योंकि इसकी माँ जो है वो प्योर नहीं है, लेकिन कम से कम भी सत्तर से अस्सी प्रतिशत इसके अंदर जो हैं वो गिर के गुण आए हुए हैं। आप कान भी इसके देख पा रहे होंगे, हालांकि इतने लंबे तो नहीं हैं जितने प्योर गिर के होते हैं, लेकिन काफ़ी लंबे कान इसके हैं। और सबसे ख़ास बात दोस्तों ये है कि ये इतनी परिवर्तित अपनी माँ की ब्रीड से अलग हो गई। तो दोस्तों यदि आप भी चाहते हैं कि हम देशी गौ संवर्धन करें और यदि आपके पास देशी गाय नहीं है तो आप इस प्रकार से आपकी HF जर्सी या जो दूसरी आपकी और आयरशायर जैसी जो गायें हैं जो बाहर की नस्लें हैं तो उनमें आप देशी नस्ल का संवर्धन कर सकते हैं। इसी इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मैंने कुछ मित्रों के साथ में, हमारे कुछ मित्र हैं, तो एक क्लब बनाया हुआ है जिसमें हम सभी देशी प्रकार के, देशी नस्ल के ही बीज रखते हैं, सीमन रखते हैं और उसी का रिज़ल्ट आपके सामने है। तो आप भी आपके यहाँ पर ये पहल कर सकते हैं कि जिससे देशी गौ संवर्धन हो सके और जो अपनी जो कदीमी जो गायें हैं, जो सदा से रहती आई हैं, उनको आप ले सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले इसका जो भाई था वो एक नूर महल पंजाब गौशाला का सहदेव सांड था, उसका वो बछड़ा पैदा हुआ था, तो वो जो है हमने गौशाला में छोड़ दिया था और ये गाय और ये बछिया हमने रख ली। तो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे कि ये कितनी शांत गाय हैं, कितनी शांत ये बछिया है। और इसका अभी तो ये बड़ी होगी जब, तो बड़ी होने के बाद में इसका रंग रूप जो है वो भी परिवर्तित होगा। इसके अभी जो है सींग आने प्रारंभ हुए हैं, आप देख पा रहे होंगे ये सींग अभी प्रारंभ हुए हैं। और गिर गाय की खासियत क्या होती है दोस्तों कि ये कद काठी में ऊंची होती है और जो हमारी जो दूसरी नस्लें हैं जैसे साहिवाल इससे कुछ नीची होती है और ये जो है उससे कुछ ऊंची होती है। इसकी टांगें लंबी आप देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो और यदि आप भी चाहते हैं कि हम भी देशी गौ संवर्धन करें तो इस प्रकार से आप देशी गौ संवर्धन कर सकते हैं और आपके पास भी अपनी देशी नस्ल की गायें जो हैं वो आ सकती हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक प्रसन्न रहिए। सभी को नमस्ते जी।